हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ में और हिंदी साहित्य की कक्षाएं शुरू हो रही हैं। StudyIQ.com platform पे जाके आप हिंदी साहित्य वैकल्पिक विषय ऑप्शनल से जुड़ सकते हैं। ठीक है, देखिए बहुत सारे छात्र अक्सर पूछते रहते हैं कि सर हिंदी साहित्य प्रश्न पत्र दो में जो खंड क और ख होता है, जहां पे पद्यांश या गद्यांश का हमें सप्रसंग व्याख्या करनी होती है, उसको कैसे अटेम्प्ट किया जाए। ठीक है, और जब से हिंदी साहित्य में पढ़ा रहा हूं, इतने सारे बैचेस निकल गए, बहुत सारे बच्चे ये प्रश्न करते हैं। यद्यपि मैंने इसमें पहले भी वीडियो बनाया है, पर एक मैंने सोचा कि एक फ्रेश एक वीडियो बनाता हूं जहां पे कबीर दास की किसी साखी को लेके हम एक, एक उदाहरण लेंगे और उसका सप्रसंग व्याख्या करेंगे संदर्भ सहित, क्लियर क्लियर कि कैसे क्या लिखना है आपको। ठीक है, तो मेन पॉइंट यह है कि आपको फोकस होकर सोचना होगा, देखना होगा कि इसको कैसे प्रयोग कर सकते हैं। मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि हिंदी साहित्य के साथ खास बात क्या है कि जो मुख्य परीक्षा में जो प्रश्न आते हैं, मतलब जो ऑप्शनल के आपका पेपर होता है उसमें जो प्रश्न आते हैं, उसमें आपकी रेंज जो है ना वो बहुत मैटर करती है। मतलब आप किस तरीके से प्रश्नों को देख रहे हैं, प्रश्नों के साथ साथ उसके सभी अवयवों को देख रहे हैं, ये बहुत मैटर करता है। जैसे मान लीजिए हमने कबीर के बारे में इन डेप्थ हर चीज पढ़ी है, कबीर के योग साधना के समय से लेके उनके एकांतिक प्रेम तक का जो दौर था उसको हमने देखा, हमने उनकी भाषा को देखा, हमने उनकी वाणी को समझा, है ना, हमने उनके समाज सुधारक रूप को देखा, हमने उनके कवि रूप को देखा, हमने उनके भक्त रूप को देखा, हमने उनके तमाम रूपों को देखा। इससे जो हमने सीखा उसको व्याख्या में कैसे प्रयुक्त कर सकते हैं, यही आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो एक हम सैंपल में अगर देखा जाए तो हम सैंपल में एक हम चूंकि कबीरदास पढ़ रहे हैं व्याख्या खंड में हम देखते हैं, देखिए हमारे पीछे आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे कबीरदास की जो गुरुदेव को अंग है, मतलब बीजक में जो साखी है ना, साखी मतलब साक्षी, तो साखी में गुरुदेव की अंग से दो आपकी साखियां आपके सामने हैं और दोनों गुरु को लेकर, चूंकि गुरुदेव के अंग की मैं बात कर रहा हूं तो दोनों किसकी बात कर रही हैं, दोनों किस पे जुड़ी हुई हैं, गुरु को लेके। पहला है कि पीछे लागा जाई था, पीछे लागा जाई था लोकवेद के साथ ही, पीछे लागा जाई था लोकवेद के साथ ही, आगे है सतगुर मिल्या दीपक दिया हाथ, आगे है सतगुर मिल्या दीपक दिया हाथ। उसके जस्ट नीचे अगर आप देखेंगे तो वहां पे है सदगुरु हमसे रीझ कर कहया एक प्रसंग, सदगुरु हमसे रीझ कर कहया एक प्रसंग, बरसा बादल प्रेम का भीज गया सब अंग, बरसा बादल प्रेम का भीज गया सब अंग। कहने का मतलब कि गुरु को लेके दो साखियां कबीर दास द्वारा लिखित, श्याम सुंदर दास द्वारा संकलित आपके सामने उपस्थित है। अब हमको प्रश्न देखते ही कई बार जैसे कहते हैं ना कि अजीब सी घबराहट होने लगती है, बिल्कुल नहीं घबराना है। देखिए अगर आपको अर्थ थोड़ा बहुत भी आता है, मैं ये मान के चलता हूं कि आप बहुत मेहनत करेंगे और आप पूरा अर्थ इसका समझेंगे, लेकिन अगर आपको अर्थ थोड़ा बहुत भी आता है तो कैसे उस अर्थ को आप मैनेज करते हैं ये ज़रूरी हो जाता है। और इसलिए हम इस टॉपिक को या इस पर्टिकुलर, अ, सेक्शन को लेके आपके सामने हाजिर हैं कि कैसे आप प्रसंग, व्याख्या और उसके बाद जो विशेष लिखते हैं उसमें कैसे अपना कमाल दिखा सकते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले हम इसका एक संदर्भ लिख लेते हैं। ठीक है, जो संदर्भ जो मेरे ख्याल से कबीर के, अ, मैक्सिमम जो साखियां हैं उनके लिए कॉमन रहेगा। संदर्भ को एक बार लिख लेते हैं, जैसे संदर्भ, संदर्भ प्रस्तुत पद्यांश, तो उस पद्यांश वैसे ये साखी है, साखी काव्य पंक्तियां। अब जैसे जो आपका मेन फैक्ट वाला पार्ट होता है ना, उसको आप अपनी डार्क, अ, जैसे मैं तो यहाँ पे कलर पेन से लिख रहा हूं, आप ब्लू और ब्लैक में लिखिएगा। जो मेन फैक्ट जहां पे जैसे श्याम सुंदर दास, कबीर, कबीर ग्रंथावली, इन सबको जब आप लिखेंगे तो आप इसको ब्लैक पेन से लिख के अंडरलाइन कर सकते हैं। मैं कलर चेंज कर देता हूं, ठीक है। अ, ये पंक्तियां डॉक्टर, एक मिनट, डॉक्टर श्याम सुंदर दास द्वारा संकलित कबीर ग्रंथावली से ली गई हैं, द्वारा संकलित कबीर ग्रंथावली से ली गई हैं। इन साखियों के रचनाकार लेखक भक्तिकाल के, भक्तिकाल की, भक्तिकाल की ज्ञानाश्रयी या जिसे हम संत शाखा कहते हैं, शाखा के आदि कवि कबीरदास द्वारा की गई है। अब एक चीज और ध्यान रखिएगा, जो नीचे पंक्ति मैंने लिखी है इसको आप ऊपर भी लिख सकते हैं, जो ऊपर लिखा है जैसे कि आप कह सकते हैं कि प्रस्तुत पद्यांश या साखी काव्य पंक्तियां कबीर दास द्वारा, मतलब आदि कवि कबीर दास द्वारा लिखित है, जिनका संकलन डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने अपनी पुस्तिका कबीर ग्रंथावली में किया है। दोनों लिख सकते हैं, आपके ऊपर। मैंने इसलिए बताया कि अमूमन लोग वही पैटर्न फॉलो करते हैं, तो मैंने थोड़ा सा लाइन लड़ दिया, क्योंकि जो संदर्भ वाला सेक्शन रहता है इसमें बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल करने का आपके पास समय होता नहीं है, ठीक है। द्वारा की गई हैं, लिखी गई हैं, ठीक है, रचना की गई है, सॉरी बिंदी नहीं रहेगा, ठीक है। आगे, प्रस्तुत साखियां गुरुदेव को अंग से उद्धृत हैं, ठीक है। अब यूं तो आप संदर्भ में और भी चीज़ों को लिख सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं, पर मेरा मानना यह है कि हिंदी साहित्य आपकी साहित्यिक विचारधाराओं को शब्द देने का वैकल्पिक विषय है या सब्जेक्ट है, लेकिन जगह सही होनी चाहिए। जगह क्या है, आप प्रसंग में और जो विशेष लिखेंगे वहां पे आप इन्हें बहुत बेहतर तरीके से आप लिख सकते हैं, ठीक है। जब आप प्रसंग लिखेंगे या जब उसके आगे की बात करेंगे तो ठीक है, आप इसे और बेहतर तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। प्रसंग की बात कर ले जाते हैं, इसके आगे प्रसंग की बात करते हैं। तो जब हम प्रसंग की बात करते हैं तो प्रसंग किससे जुड़ता है? यह प्रसंग जुड़ता है कि कबीर दास नाथ परंपरा से या नाथ संप्रदाय से जुड़ते हैं या नाथ संप्रदाय से आते हैं। देखिए, जब तक हम डॉक्टर शुक्ल की बात करते हैं तो शुक्ल सिर्फ युगीन प्रवृत्तियों की बात करते थे। डॉक्टर शुक्ल युगीन प्रवृत्तियों की बात करते थे तो परंपरावादी जो प्रवृत्ति थी उस पर वो ध्यान नहीं दे पाते हैं, परंपरावादी प्रवृत्ति पे वे ध्यान नहीं दे पाते हैं, और इस वजह से, इस वजह से आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को वहां पे आना पड़ता है। और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी परंपरावादी प्रवृत्तियों को पहचानते हुए कबीरदास को नाथ संप्रदाय से जोड़ते हैं और बताते हैं कि कबीरदास पे नाथ संप्रदाय का बहुत ज्यादा प्रभाव है, ठीक है। तो अब इसमें थोड़ा सा लिखते हैं, इसके अगर प्रसंग की बात कर ली जाए तो ठीक है, हम प्रसंग पे आते हैं, ठीक है। और इसको बड़ा छोटा दोनों तरीके से आप लिख सकते हैं, ये आपकी कॉल होगी, ठीक है। प्रसंग क्या है कि कबीरदास जी हिंदी साहित्य में, इसको हल्का सा, एकमात्र ऐसे कवि हुए जिन्होंने गुरुओं पर बहुत से काव्य पद काव्य पद लिखे। आप देखेंगे गुरु पे बहुत लोगों ने लिखा है, लेकिन जिस स्तर पे कबीर ने लिखा है, गुरु गोविंद देव खड़े काकी लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो मिलाए या गोविंद दियो बताए, मतलब गुरु और गोविंद में भी अगर चुनना हो तो कबीरदास किसे चुनते हैं? कबीरदास गुरु को चुनते हैं, गोविंद को नहीं, क्योंकि गोविंद के बारे में बताता कौन है उन्हें? खुद गुरु बताते हैं। अभी देखना बरसा बादल भीज का, बर, बरसा बादल प्रेम का भीज गया सब अंग। गुरु का प्रेम ऐसा है कि हर जगह उनको गुरु के प्रेम ही दिख रहा है, ठीक है। तो जितना उन्होंने लिखा है कबीरदास ने उतना किसी ने नहीं लिखा, एक तो बात यह है, ठीक है। और एक चीज और कि गुरुओं पे लिखते समय उन्होंने गुरु को ईश्वर से अधिक, इसको फिर से लिख देता हूं, देखिए जब महत्व लिखे तो बहुत ध्यान से लिखे, बहुत से लोग गलत महत्व लिखते हैं। महत्व दिया है, ठीक है। और नाथ परंपरा से जुड़े होने के कारण वैसे भी कबीर पर गुरुओं की महत्ता का प्रभाव पड़ना निश्चित था। ठीक है, गुरुओं की महत्ता का प्रभाव पड़ना निश्चित था। और जब हम गुरुदेव के अंग में इन दो साखियों को देखते देखते हैं तो कहीं ना कहीं ये लग जाता है, स्पष्ट हो जाता है कि कबीरदास जो हैं वो गुरुओं को चाहे ज्ञान मूलक हो चाहे प्रेम मूलक हो, दोनों विषयों के विषयों पे महत्व देते हैं। ठीक है, गुरुदेव के अंग से उद्धृत दी गई साखियों को देखकर नहीं, को पढ़कर स्पष्ट होता है कि कबीर ने ज्ञानमूलक एवं प्रेम मूलक दोनों स्तरों पर गुरु की महत्ता स्थापित की है, गुरु की महत्ता स्थापित की है। ठीक है, ज्ञान मूलक और प्रेम मूलक दोनों स्तरों पे। मैं आपको फिर से बता दूं कि जब सिद्धों से नाथों में आप जाते हैं तो भोग मूलक ज्ञान मूलक की तरफ बढ़ जाता है, लेकिन जब आप कबीर को देखेंगे तो वो ज्ञान मूलक और साधना मूलक जो भक्ति है वहां से वो प्रेम मूलक भक्ति और प्रेम मूलक गुरुत्व की बात वो करने लगते हैं। ठीक है, तो कबीरदास को पढ़ते हुए आपको ये चीजें स्पष्ट होंगी। तो ये तो हुआ प्रसंग, हमने यहाँ पे प्रसंग लिख दिया कि प्रस्तुत साखियां ऐसे ही भावों को व्यक्त करती हैं, प्रस्तुत साखियां जो है वे ऐसे ही भावों को व्यक्त करती हैं। अब मौका आता है किसका, व्याख्या का। अब बात आती है किसकी, व्याख्या की। देखिए व्याख्या जो है वो व्याख्या मैं आपको बता देता हूं, वो, वो होमवर्क के तौर पे आप लिख लीजिएगा। ठीक है, व्याख्या होमवर्क के तौर पे लिख लीजिएगा। चूंकि जो विशेष है और जो प्रसंग है और जो संदर्भ है, इन पे ज्यादा काम करना होता है, क्योंकि व्याख्या आपको पता रहती है, बाकियों में क्या लिखना है ये अक्सर आप भूल जाते हैं। तो व्याख्या क्या है, जो पहली साखी है, पहली साखी में क्या करते हैं वो, कबीर कहते हैं कि शास्त्र ज्ञान जो होता है ना, देखिए आपको फिर से दिखा दूं यहां पे जो पहली साखी थी, कि पहली साखी में क्या कहते हैं कि जो दुनिया का जो ज्ञान है, जो दुनिया ने मुझसे कहा जब मैं उस डायरेक्शन में बढ़ा, या जो शास्त्रों का ज्ञान था जब उस डायरेक्शन में बढ़ा, तो मुझे अंधकार मिला। मुझे लगा कि किसी की बात सुन के या किसी की बात जो लिखी है उसको देख के आगे बढ़ने पे हम अंधकार की तरफ आगे बढ़ेंगे, हम अंधकार की तरफ आगे बढ़ेंगे। मतलब जो सुनी सुनाई बातें होती हैं उनको देख के, उनको पढ़ के जब मैं आगे बढ़ रहा था तो मैं अंधकार की तरफ बढ़ रहा था, अंधकार का मार्ग जो था उस मार्ग में बढ़ रहा था। मैं पहली साखी की बात बता रहा हूं, ये इसकी बात कर रहा हूं, ठीक है, इसकी बात कर रहा हूं, ठीक है। लेकिन जब मुझे गुरु मिला, जब मुझे, अच्छा गुरु की भी सदगुरु हमेशा बोलते हैं, जो सच्चा गुरु होता है, तो जब मुझे गुरु मिला तो लिखा है ना कि आगे है सदगुरु मिला दीपक दिया हाथी। लेकिन बाद में जब मुझे सदगुरु मिला उसने मेरे हाथ में दीपक दे दिया, उसने मेरे हाथ में दीपक दे दिया और कहा कि अपना प्रकाश स्वयं बनो, अपना रास्ता अपनी मंजिल खुद खोजो। कहने का मतलब कि जो ज्ञान तुम लोगों की कही सुनी बातों को देख के फॉलो कर रहे हो, नहीं, अपना ज्ञान खुद प्राप्त करो। अपदीपो भव, जो बुद्धिज्म में कॉन्सेप्ट आता है ना, अपदीपो भव मतलब अपना प्रकाश स्वयं बनो, वही बात यहां पे कबीरदास सदगुरु के माध्यम से कहलाना चाह रहे हैं, अपने गुरु के माध्यम से। तो पहली साखी का अर्थ यह है, ठीक है। दूसरा सा, दूसरी साखी जो है, दूसरी साखी क्या है? सदगुरु हमसे रीझ कर कहया एक प्रसंग, बरसा बादल प्रेम का भीज गया सबंग। मतलब क्या, कबीर ज्ञान की अनुभूति की बात कर रहे हैं, ठीक है, ज्ञान की अनुभूति की बात कर रहे हैं। गुरु ने जब उन्हें परम ज्ञान की उपलब्धि कराई उसकी बात कर रहे हैं। उनके गुरु ने जब उन्हें परम ज्ञान की उपलब्धि कराई वे उसकी बात कर रहे हैं। वे बताते हैं कि सदगुरु ने, सदगुरु ने मुझसे भक्ति भाव और जिज्ञासा को देखा कि इतने भक्ति भाव से कबीर, इतनी जिज्ञासा से कोई भक्त उनके सामने खड़ा है, तो खुश हो गए, प्रसन्न होके उन्होंने क्या किया, मुझे परम ज्ञान दिया। और वो ज्ञान क्या दिया कि ऐसा ज्ञान मिला जिसे मैंने कहा कि ज्ञान मूलक और प्रेम मूलक दो शब्दों का मैंने प्रयोग किया था। वो ज्ञान क्या था, प्रेम मूलक ज्ञान था, ठीक है। और परम ज्ञान की प्राप्ति इतनी आह्लादकारी थी, इतनी, अ, खुशी देने वाला वो समय था कि बरस्या बादल प्रेम का, कि प्रेम का बादल बरसा और मेरे अंग प्रत्यंग उस प्रेम के बादल में भीग गया, मतलब प्रेम में भीग गया और अंग अंग जो है मेरा वो है उस ज्ञान से, उस ज्ञान रूपी प्रेम से सरोबार हो गया, ज्ञान रूपी प्रेम से सरोबार हो गया। ये जो दूसरी साखी है वो उसका अर्थ है, ठीक है। तो व्याख्या मैंने बता दी। अब हमको आना है विशेष पे, जिस पे बहुत सारे छात्र अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि उसको कैसे टैकल करना है, ठीक है। आ जाते हैं वापस से, तो ये प्रसंग था, हम आ जाते हैं विशेष पे, व्याख्या मैंने आपको बता दी, आगे आते हैं विशेष पे।
ठीक है, विशेष की बात कर लें तो एक एक पॉइंट कर लेते हैं। देखिए, बहुत सारी चीजों को आप बता सकते हैं, कबीर की भाषा को लेके, कबीर की वाणी को लेके, है ना। कबीर एक ऐसे मतलब कवि हैं जो संश्लिष्टता या तार्किकता के पैमाने कहे जा सकते हैं। आप कबीर की भाषा देख लीजिए, पंचमेल खिचड़ी, तमाम भाषाओं का मिक्सचर। आप उनकी साधना देख लीजिए, वो योग साधना भी है, वो भक्ति साधना भी है, ठीक है, अ, अ, योगात्मक रहस्यवाद भी है, साधनात्मक रहस्यवाद भी है, भावनात्मक रहस्यवाद भी है, एकांतिक प्रेम भी है उस खुदा मतलब उस गुरु के साथ में या अपने प्रिय यानी अपने इष्ट के साथ में। वहीं कबीर को जब आप उनकी स्वरूप को देखेंगे, उनके स्वरूप को देखेंगे तो आपको वहां पे उनका समाज सुधारक स्वरूप भी दिखेगा, आपको कबीर का कवि स्वरूप भी दिखेगा, संत स्वरूप भी दिखेगा, लेकिन सबसे ऊपर उनका फिर आपको भक्त स्वरूप दिखेगा। कबीर के दर्शन की बात कर लें तो आपको अद्वैतवाद भी दिखेगा, आपको नाथ परंपरा भी दिखेगी वहां पे, आपको सूफी रहस्यवाद भी दिखेगा, आपको वैष्णवाइट्स में जो वैष्णव कल्चर है उसमें जो जीवन जीने की पद्धति है वो भी देखने को मिलेगी। तो बहुत सारी चीजें हैं जो कबीर के जो व्यक्तित्व है उसमें दिखती हैं, और इसलिए हम कबीर के व्यक्तित्व से एक शब्द जोड़ते हैं जिसको कहते हैं संश्लिष्टता। संश्लिष्टता, ठीक है। और संश्लिष्टता कब होती है? जब हम, हम तार्किक होते हैं, जब हम तार्किकता की बात करते हैं, ठीक है। आप किसी रास्ते से जा रहे हैं और वो है ना कि मैं रास्ते से जा रहा था, भेलपुरी खा रहा था, तो आप किसी रास्ते से अगर जा रहे हैं और आपको पता नहीं है कि आप क्यों जा रहे हैं, तो आप जरूर गलत जगह जाएंगे। लेकिन अगर आप किसी रास्ते से जा रहे हैं, आप प्रश्न करते जाते हैं, तर्क करते जाते हैं कि हम इधर क्यों जा रहे हैं, हम इधर क्यों नहीं जा रहे हैं, तो निश्चित तौर पे आप सही डायरेक्शन में चले जाएंगे। यही खास बात है कबीर की कि वो तर्क करते हैं, और इसीलिए उनकी विचारधारा की बात हो, उनके दर्शन की बात हो, उनकी भाषा की बात हो, उनकी वाणी की बात हो, आपको हर जगह संश्लिष्टता, तार्किकता दिखेगी और इसलिए एक समग्रता दिखेगी। तुलसी और सूर में ऐसी संश्लिष्टता या तार्किकता नहीं दिखेगी जो आपको कबीर में दिखेगी, ठीक। तो हम विशेषता की जब हम बात कर रहे थे, ठीक है, जब हम विशेषता की बात कर रहे थे तो एक एक करके अगर हम बात कर लें तो हमको क्या-क्या चीजें हमको देखने को मिलती हैं, ठीक है। एक कि वो सतगुरु का महत्व बताते हैं, गुरु का शब्द इस्तेमाल नहीं करते, सतगुरु मतलब सच्चे गुरु की बात करते हैं। तो जब भी होगा तो सतगुरु कौन है जो निस्वार्थ भाव से आपको ज्ञान दे। तो एक तो सतगुरु वाला पॉइंट आप यहां पे लिख सकते हैं, सतगुरु जो निस्वार्थ भाव से ज्ञान देता है। आप एक इसकी बात कर सकते हैं, ठीक है। और जब वो सदगुरु की महिमा बताते हैं तो याद करिए कि एक बहुत फेमस कबीर के का दोहा है जो हम बहुत इस्तेमाल करते हैं। क्या कबीर का दोहा क्या है? गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो मिलाए। बहुत जगह पे आपको बताया भी मिलता है, ठीक है, गोविंद दियो मिलाए, ठीक है। तो आप ऐसे जो उनके दोहे हैं जो गुरु से जुड़ते हैं, आप उनको भी यहाँ पे जोड़ सकते हैं। चूंकि जो प्रमुख जो गुण है, जो साखियां आपको प्रश्न दी हुई थी, उनमें गुरु और सच्चे गुरु यानी सदगुरु की बात की गई है। यहां पे भी गुरु की बात की गई कि गुरु सर्वश्रेष्ठ है, गुरु सबसे ऊपर है, ठीक है। एक तो, तो ये बात हो गई। और विशेष में आप किस चीज को बात कर सकते हैं? देखिए, नाथों का गहरा प्रभाव है, बिल्कुल नाथ परंपरा का गहरा प्रभाव है। और जब हम बात करते हैं, जब हम बात करते हैं नाथ परंपरा का, नाथ परंपरा का गहरा प्रभाव दूसरा विशेष है। तो यहां पे आप बता सकते हैं कि गोरखनाथ से लेकर चरपटीनाथ तक ऐसे बहुत सारे गुरु हुए जिन्होंने खुद गुरु की महत्ता पे जोर दिया। चरपटीनाथ से लेकर गोरखनाथ तक ऐसे बहुत से गुरु हुए जिन्होंने गुरु की महत्ता पे जोर दिया। तो एक पॉइंट तो आप ये जोड़ सकते हैं। तीसरा पॉइंट आप क्या जोड़ सकते हैं इसमें, जब तीसरे पॉइंट की बात करते हैं तो कबीर मध्यकाल के हैं, फिर भी वे आधुनिक कवि हैं। क्यों? क्योंकि वो शास्त्रवाद के खिलाफ एक तार्किक मुहिम छेड़ते हैं, ठीक है। क्या? शास्त्रवाद के खिलाफ तार्किक मुहिम छेड़ते दिखते हैं। यहां पे भी उन्होंने गुरु के उस पैमाने को नहीं स्वीकार किया जो दुनिया बना की गई है। उन्होंने पहले तो गुरु को सदगुरु बोला और उसके बाद सदगुरु की महिमा की बात की, और ज्ञान मूलक और प्रेम मूलक दोनों ही गुणों के दरमियान गुरु की विशेषता को बताया। अब जब मैं इसकी बात करता हूं शास्त्रवाद के खिलाफ तार्किक मुहिम, तो आपको क्या पता है कबीर के बारे में? पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ, पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम के पढ़े सुपंडित होए, ठीक है। पोथी पर पढ़ जग मुआ, पंडित भया न कोय, पढ़े सो पंडित होए, पढ़े सो पंडित होए। ठीक है, यहां पे आपको देखने को लग रहा है ना कि कैसे विशेष वाले जो पॉइंट्स हैं उनको बनाया जाता है। ऐसा नहीं कि आप जबरदस्ती आउट ऑफ the box बना रहे हो, नहीं, आप इनको अपने अर्जित ज्ञान के प्रयोग से ही लिख रहे हो ना। अर्जित ज्ञान का जो प्रयोग है आप उससे ही इसको लिख रहे हैं। ठीक है, चौथा पॉइंट और विशेष में आप क्या लिख देंगे, इसी के विशेष में क्या लिख देंगे, देखिए नाथ परंपरा से जुड़े हैं, ठीक है, और नाथ परंपरा किससे जुड़ती है, नाथ परंपरा जुड़ती है बुद्धिज्म से ना। आपको एक अगर नहीं पता हो तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं, जब मैं बता देता हूं कि जो चतुर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी उसमें बुद्धिज्म महायान और हीनयान में बदलता है। ठीक है, हीनयान वो वो यान था जो बुद्धिज्म के जो फंडामेंटल्स थे वो उन पे काम करता था, समझ रहे हैं। महायान सिंबल्स पे ज्यादा गया, बुद्ध की मूर्ति, बुद्ध के चरण, बोधिसत्व, इन सब पे ज्यादा। यही महायान, चूंकि ये चूंकि फंडामेंटल्स पे था तो ये भटका नहीं, पर महायान पे भटकना के बहुत चांस थे। और ये महायान जो है ये बाद में जाके आपको एक और तांत्रिक कल्ट वज्रयान में बदलता दिखेगा, जहां पे तंत्र मंत्र बहुत ज्यादा बढ़ गया था। इसी वज्रयान शाखा से निकल के आते हैं सिद्ध, और सिद्ध भोग मूलक उपासना की बात करने लगते हैं। किसकी उपासना की बात करने लगते हैं? भोग मूलक उपासना की। ठीक है, और इन्हीं सिद्धों की भोग मूलक उपासना को जब आप और प्योर फॉर्म में देखेंगे तो आपको भोग मूलक उपासना के प्योर फॉर्म में आपको कौन दिख जाएगा, यहाँ पे नाथ दिख जाएंगे, जो भोग मूलक के बजाय ज्ञान मूलक साधना या ज्ञान मूलक उपासना की बात करते हैं। गोरखनाथ क्या कहते हैं, वो नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं। उन्होंने सिद्धों के जो कर्मकांडों में जो दोष था एक एक करके, एक एक करके उस पे उसको क्लियर किया, साफ किया और नाथ संप्रदाय की स्थापना की। तो कहीं ना कहीं अगर आप इस नाथ संप्रदाय को देखेंगे तो ये किससे निकल के आता है, ये बुद्धिज्म से निकल के आता है, और कबीर खुद उस नाथ संप्रदाय के थे। तो चौथे पॉइंट में क्या कह देंगे कि नाथ बुद्धिज्म से कनेक्ट होने के बाद हमको एक और चीज मिलती है क्या, कि बुद्धिज्म में भी ऐसी बात कही गई है क्या, अपदीपो भव, या कई जगह आत्मदीपो भव भी लिखा हुआ है, अपना प्रकाश स्वयं बनो। जो पहली साखी थी उसमें मैंने था ना बताया था ना कि अपदीपो भव की बात की थी, तो विशेष में आप इसको भी लिख सकते हैं। और आप विशेष में क्या लिख सकते हैं, ज्ञान को महत्व दिया गया है, ठीक है, ज्ञान को महत्व दिया गया है, लेकिन यह ज्ञान शंकराचार्य के अद्वैत वाला शुष्क व नीरस ज्ञान नहीं है। ये कैसा ज्ञान है, ये प्रेम मूलक ज्ञान है। मैंने फिर से बताया क्या कि ज्ञान कैसा है, जो ज्ञान दिया गया है वो क्या है, प्रेम मूलक ज्ञान है।
प्रेम मूलक ज्ञान है। आप भी कह रहे होंगे सर बार बार प्रेम मूलक प्रेम मूलक क्यों कह रहे हैं? देखिए, अगर कबीर को आप पढ़ेंगे तो पाएंगे कि कबीर चूंकि नाथ संप्रदाय को फॉलो करते थे, तो नाथ संप्रदाय में षट चक्र भेदन प्रक्रिया होती थी, जहां पे कुंडलिनी षट चक्र भेदने के बाद, छहों चक्र भेदने के बाद वो महाकुंडली में मिल जाती थी। कबीर को कहा जाता है कि उन्होंने छहों चक्र भेदे और फाइनल चक्र जब उनका भेदने के बाद भी कुंडलिनी उनकी महाकुंडलिनी से नहीं मिली, तो वो नाथ परंपरा से उनका दुराव हो गया और फिर वो ज्ञान सिद्धि की बजाय प्रेम सिद्धि की तरफ आगे बढ़ गए। और उसके बाद आप देखेंगे कि उनका भक्त स्वरूप और ज्यादा प्रेम वत्सल हो गया, उनकी जो भाषा थी और प्रेम वत्सल हो गई। इसीलिए प्रेम मूलक ज्ञान की उन्होंने बात की है, न कि ज्ञान जो अद्वैतवाद पर इनका बहुत प्रभाव होता है उसकी बात उन्होंने नहीं की है, वो इसमें दिखता भी है, ठीक है। और देखा जाए तो अगर आप कबीर को, जो कबीर की जो दूसरी थी ना कि बरसा बादल प्रेम का भीज गया सब अंग, प्रेम की बात करते देखेंगे तो आप उनको उनके गुरुओं से या उनके ईष्ट से विभिन्न रूपों में जुड़ते देखेंगे। जैसे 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 हरि मोरे पीयू, हरि मोरे, हरि मोरे पीयू, मैं हरि की बहुरिया, हरि मेरे पीयू मैं हरि की बहुरिया, हरि मेरे पिया है और मैं उनकी बहू हूं। ऐसे ही आपको एक और देखने को मिलेगा, कबीरा कूता राम का, कबीरा कूता राम का मुतिया मेरा नाम। तो वहां पे वो खुद को राम का कुत्ता बताते हैं और अपना नाम मोती बताते हैं, तो वहां पे भी एक अलग रूप मिलेगा। और चूंकि यहां पे है ना कि बरसा बादल प्रेम का भीज गया सब अंग, तो आपको वो भी मिलेगा कि तलफे बिन बालम मोर जिया, तलफ तलफ के भोर किया, वो भी आपको दिखेगा। तो ये जो प्रेम के अलग अलग विधाएं हैं और एक ही व्यक्ति से प्रेम करने में अलग अलग रूपों में उसे देखना, हरि बालक में, सॉरी हरिजननी में बालक तोरा, तो एक बार हरि को अपने माँ माँ के रूप में भी देखते हैं। तो ये जो सारे रूप हैं ये प्रेम से जुड़े हुए हैं, यही इस प्रेम मूलक ज्ञान की बात है। तो बहुत सारे रूप में कबीर खुद को वहां पर देखते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई उनके इससे रिलेटेड बात। और अगर देखा जाए इनकी वाणी की बात की जाए तो देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है कि कबीर क्या है, वाणी के डिक्टेटर हैं। कबीर क्या है, वाणी के डिक्टेटर हैं, वाणी के डिक्टेटर हैं। मैं अगर आपको थोड़े स्पष्ट शब्दों में बताऊं तो कबीर के साथ कहा जाता था कि जो भाषा थी ना वो उनके हाथ में आती थी तो घबरा जाती थी कि ये अब कैसे प्रयोग करेंगे। क्यों? क्योंकि जब उन्होंने मुल्लों को उन्हें क्रिटिसाइज करना होता था तो वो अरबी फारसी शब्दों का प्रयोग करते थे, पंडों को क्रिटिसाइज करना होता तो, तो तत्सम तद्भव शब्दावली इस्तेमाल करते थे। उन्होंने जब जब उन, उनका विश्वास नाथ परंपरा से उठ गया तो उन्होंने बाकायदा नाथ अंतः साधनात्मक जो भाषा थी उस तरीके से उन पे भी विवेचना दी, मतलब उनको क्रिटिसाइज किया अंतः साधनात्मक भाषा जो नाथ प्रयोग किया करते थे, तो इसलिए वाणी के डिक्टेटर कहे जाते हैं। मतलब ऐसा कहा जाता है कि ऐसा व्यंग्य कसते थे कि जिसमें व्यंग्य कसते थे वो आदमी मतलब क्या कहते हैं धूल झाड़ के आगे निकल लेता था, उसका इतना हिम्मत नहीं होता था कि वहां पे रिप्लाई कर सके, ठीक है। तो ये खास बात है जब आप कबीर के साथ देखते हैं क्या वाणी के डिक्टेटर है, ठीक है। और क्या है, आप इनमें इनकी जो भाषा है, इनकी जो भाषा है, ठीक है, इनकी जो भाषा है, मैं इधर लिख दे रहा हूं, इनकी जो भाषा है, ठीक है, इनकी जो भाषा है, आप जब इनकी भाषा को सुनेंगे तो इनकी भाषा में एक चीज नोटिस करेंगे कि पंजाबी शब्द बरस्या, देखा, ये वाले शब्द भी मिलते हैं आपको। उसमें हरियाणवी शब्दों का भी प्रयोग दिखेगा, आपको राजस्थानी शब्दों का भी प्रयोग दिखेगा, आपको खड़ी बोली का भी प्रयोग दिखेगा, ब्रज और अवधि का भी थोड़ा थोड़ा प्रयोग दिखेगा। तो ये कबीरदास के साथ खास बात क्या है कि उनकी भाषा चूंकि पंचमेल खिचड़ी कही जाती है तो उसमें विभिन्न भाषाओं का आपको प्रभाव भी देखने को मिलता है, इसलिए जो भाषा है उसको भी आप मेंशन करेंगे कि कैसे विभिन्न शब्दों का प्रयोग मिलता है, ठीक है। और एक बात और, बहुत से लोग कवि को कह सॉरी कबीर को कहते हैं कि कवि और इन्होंने कविताएं लिखी हैं, पर कबीर खुद कहते हैं ना कि जो तुम जानो गीत ही हैं वो निज ब्रह्म विचार, जिनको तुम कहते हो गीत हैं वो मेरे ब्रह्म विचार है, वो हमारी आत्मा के विचार हैं जिसको मैं लिख रहा हूं। तो खुद को वहां पे क्रिटिसाइज भी करते हैं, क्रिटिसाइज तो नहीं कहेंगे, खुद को साइड करते हैं कि भाई आ, मैं गीतकार या कवि नहीं हूं, मेरे जो विचार आ रहे हैं मैं बस उनको लिख रहा हूं, उनको बता रहा हूं। तो विशेष में देखिए कितनी सारी चीजें आपको बताने लिखने के लिए हैं, और जब आप इनको बताते हैं लिखते हैं तो जो एग्जामिनर है उसको आपकी डेप्थ का पता चलता है, आपकी गहराई का पता चलता है। और जब उसको आपकी गहराई का पता चलेगा और ये पता चलेगा कि इतने अच्छे तरीके से आपने कबीर को, तुलसी को, सूर को, जायसी को, बिहारी को या अन्य कवियों को या अन्य जो गद्य विधा के जो लेखक हैं उनको पढ़ा है, तो निश्चित तौर पे आपको नंबर अच्छे मिलेंगे। और ये एक्सरसाइज कराने का मेरा एकमात्र मंतव्य यही था कि आप देखें समझें कि कैसे जो व्याख्या खंड होता है उसको टैकल करना चाहिए, ठीक है। मेन जो पॉइंट होगी उनको अंडरलाइन भी कर दीजिएगा। प्रासंगिकता भी बता सकते हैं कि आज के समय भी हम जब प्रेम की बात करते हैं, जब हम गुरु की बात करते हैं, तो आज भी कबीर जो आज से 500-600 साल पहले थे उनको यहाँ पे उदाहरण दिया जाता है, उनकी बात इस समय भी की जाती है। तो ये भी प्रासंगिकता में भी इसको आप लिख सकते हैं। तो निश्चित तौर पे कबीर जैसे व्यक्ति की जो व्यक्तित्व है, उनका जो कवित्व है, वो अक्रॉस जनरेशन आपको दिखता रहेगा। जब तक आप प्रेम या गुरु की बात करेंगे तब तक आपको, या आप सामाजिक आडंबर पे चोट की बात करेंगे, आपको कबीर जैसा व्यक्तित्व तो जरूर दिखता रहेगा। ऐसा लिख के वहां पे आप कंक्लूड कर दिया कीजिएगा, ठीक है। तो सत्रह जून से हिंदी साहित्य वैकल्पिक विषय दो जो है वो शुरू हो चुका है, ठीक है। सत्रह जून से हिंदी साहित्य वैकल्पिक विषय में फिर से बता दे रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। सत्रह जून से हिंदी साहित्य वैकल्पिक विषय, ठीक है, ये शुरू हो चुका है। लेकिन कक्षाएं जो हैं वो प्रॉपर जो हैं वो प्रॉपर अभी धीमे धीमे शुरू होंगी, तो अभी कक्षाएं ज़्यादा नहीं हुई हैं। अगर आप हिंदी साहित्य वैकल्पिक विषय से जुड़ना चाहते हैं तो आप विजिट कीजिए study I Q dot com, study I Q dot com, और वहां पे हिंदी साहित्य ऑप्शन को ले सकते हैं। विकास लाइव कोड का प्रयोग करना ना भूलें, विकास लाइव कोड का प्रयोग करना मत भूलें। ये आपको मैक्सिमम डिस्काउंट दिलवाएगा अगर आप विकास लाइव कोड का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो हिंदी साहित्य वैकल्पिक विषय से जुड़िए, सबसे ज्यादा अंकदायी है और सबसे ज्यादा रिजल्ट दिया है इस वैकल्पिक विषय ने, इस बात को जरूर ध्यान में रखिएगा। बाकी आप StudyIQ देखते रहिए। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.